नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, हरे कृष्णा। आज मैं आपको Shkambari जयंती की पूजा विधि बताने वाला हूँ। पौष मास की पूर्णिमा को Shakambari माता की जयंती मनाई जाती है। जब धरती पर सूखा अकाल पड़ गया, तब सभी मुनियों ने देवी भगवती को की आराधना की और देवी भगवती ने मुनियों से प्रसन्न होकर माता Shakambari का अवतार लिया। माता Shakambari के सौ नेत्र हैं और ये अपने साथ शाक सब्जियां लेकर उत्पन्न हुई। इनके जैसे ही इन्होंने पृथ्वीवासियों का जो दुख देखा, इनके सौ नेत्रों में से आंसू निकल आए और उन्हीं आंसू उस आंसू से नदी बन गई और उस नदी से इन्होंने पूरे धरती को सींचा। ऐसा माना जाता है सबसे पहला अनाज जो निकला था वो था जौ, ज्वारे। इसलिए नवरात्रों में ज्वारे बोते हैं और उसका अधिक महत्व होता है। तो सबसे पहले आप गणेश जी का पूजन कर लें। पौष मास की अष्टमी से ही Shakambari नवरात्रि भी शुरू हो जाते हैं। Shakambari नवरात्रि जो कि शकमबरी पूर्णिमा तक रहते हैं। तो आप सिर्फ शकमबरी पूर्णिमा का पूजन कर सकते हैं अगर आप पूरे नवरात्र का पूजन नहीं करते तो। माता Shakambari को चंदन, रोली, हल्दी अर्पित करें। माता Shakambari का पूजन करने से हमारे घर में कभी भी शाक सब्जियों की कमी नहीं होती। अक्षत अर्पित करें। माता Shakambari ने पृथ्वी पर उस समय अवतार लिया जब धरती पर ना ही जल था ना ही अन्न था और माता ने सभी का भरण पोषण किया। तो माता को अब हम पुष्पहार माला अर्पित कर देंगे। माता रानी को लाल फूल जरूर चढ़ाएं। तो आपके पास जो भी लाल रंग का फूल हो, गुड़हल का, गुलाब का, वो जरूर अर्पित करें माता Shakambari को। माता Shakambari देवी भगवती माता दुर्गा का ही रूप है। तो अगर आपके पास माता Shakambari की फोटो या प्रतिमा नहीं है तो आप माता दुर्गा की पौष पूर्णिमा पर पूजन जरूर करें। तो हमने माता रानी को फूल समर्पित कर दिए और गणेश जी को फूल समर्पित कर देंगे। अब जो भी फल उपलब्ध हो वह फल चढ़ाएं माता रानी को। ढेर ज़्यादा से ज़्यादा फल और शाक सब्जियों का भोग लगाएं। तो अब हम देखिए शाक सब्जी हमने ले ली है। शाक सब्जियों का आज के दिन भोग जरूर लगाएं और इन शाक सब्जियों को प्रसाद रूप में आप ले सकते हैं और थोड़े दान कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा आप शाक सब्जी लें, जो भी मौसम में सब्जियां आती हैं वो माता रानी को ज़रूर चढ़ाएं, क्योंकि इन ये अपने साथ शाक सब्जियों को लेकर उत्पन्न हुई। फिर आखिरी में कोई भी दक्षिणा अर्पित कर दे माता Shakambari को। फिर अब हम जल जल रखेंगे और तीन बार आचमन कर लेंगे। भोग देने के बाद अच्छे प्रकार से हम आचमन कर लेंगे।
Shakambari पूर्णिमा पौष मास की पूर्णिमा को ही मनाई जाती है। तो वह हर साल पौष पूर्णिमा के दिन शकमबरी जयंती मनाई जाती है। तो इस प्रकार से हमें करना है शकमबरी जयंती का पूजन और माता रानी को लाल मौली का वस्त्र अर्पित करें। शक और आज के दिन आप शकमबरी पूर्णिमा, शकमबरी जयंती के दिन आप माता रानी को कुल्हड़ में कोई से भी सप्त धान या फिर गेहूं चावल भर के भोग में ज़रूर लगाएं, बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। तो यही थी शकमबरी जयंती की पूजा विधि। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे, हरे कृष्णा और आप सभी को जय माता दी। शकमबरी जयंती की हार्दिक शुभकामनाएं।